कभी भी BSP के लोग सड़क पे उतर कर किसी से लड़ाई जगड़ा नहीं करें हमारे लोगों ने हमेशा सूज बूज और दिमाग से काम लिया पहन जी ने हमेशा समझाया किसाथ यो सड़क पे उतर कर जगड़ा करकर आपको अपके लोगों के लिए नाए नहीं मिलेगा आपको अपने समाज के लोगों के बारे में और अपने समाज को जागरू करके वोट डालके अपने लोगों को दिस्ता में बिठाकर उन लोगों के लिए नाए मिलेगा साथियो मैं दिल से ही नहीं बलकि दिमाग से भी आप से बोलूँगा कि काम लें इस बारी दिल से आदमी भावुक हो के बोलता है भावुक हो के आक्शन लेता है कभी लगता है कियार मेरे समाज के मेरे परिवार के मेरे दोस्तियार के यहां गटना हुई तो मैं भी उसके साथ जाके खड़ा हो जाओं मैं भी आंदोलन करूँ मैं भी पुलीस से जगड़ू मैं भी एसपी और डीम से लड़ू कि उसको नयाय मिलना चाहिए साथियो ये भी तरीका होता है बट ये कभी बीएसपी का तरीका नहीं रहा कभी भी ब हमेशा समझाया कि साथियो सड़क पे उतर कर जगड़ा करकर आपको आपके लोगों के लिए नयाय मिलेगा आपको अपने समाज के लोगों के बारे में और अपने समाज को जागरू करके वोट डालके अपने लोगों को तक्ता में बिठाकर उन लोगों के लिए नयाय मिले साथियों पिछले कुछ सालों से आप लोगों के बीच में इन विरूधी पार्टियों ने किसम किसम के लोग छोड़ रखे अब नाम लेके उनको बताना क्या उनको हवा देने की कोई जरुरत नहीं पर वो आप लोगों को कुछ इस तरीकी से बढ़का रहे हैं वो मैं काम आप से बिंती करता हूँ कि उनके चक्रों में ना पड़े क्योंकि एक बार आप उनके चक्रों में फ़ड़ फ़स गए तो फिर वहां से निकालना बहुत मुश्किल होगा साथियों ये आदमी अपने आपको मसीह बताता है ये आदमी कहता है कि मैं सड़क पे उतरूंगा अपने समाज के लिए अंदोलन करता है जगरता है लड़ता है हमारे युवासातियों को लेके पहुच जाता है फिर क्या होता है हमारे युवासातियों पे मुकदमे होते हैं और जैसी मुकदमे होते हैं वह बिचारे ढूंटे फिरते हैं कि भाई साब हमें बचाओ वह सती ओ, तो सरकारी नोखरी मिलने में मुश्किल हो जाएगी, रोजगार मिलने में मुश्किल होगा, ये आपको आज गरमघूनी दिखाके, एमोशनल करके, आपको सडकों पर ले जा रहा है, और बाद में फसा रहा है, सत्य ओ, सडके लड़कर, आपको वोट, आपको आपकी जाकत आपको सत्ता में आने का मौकर नहीं मिलेगा आपको अपने समाज को जागरूप करके अपने पार्टी को मजबूत करके उसको सत्ता में लाकर नियाए और रोजगार मिलेगा साथियों ऐसे नहीं मिलता रोजगार ऐसे नहीं मिलता नाए साथियो अभी पुछले कुछ दिनों में इस व्यक्ति ने अपनी पूरी जीजान लगा दी कि वो इंडी अलाइंस में घुज जाए किसी तरह अगर इंडी अलाइंस में घुज गए तो भाई अपनी एक सीट निकाल लेंगे विचारा घबराता है कि अपने आप लड़ना पड़ जाए तो जमाना जब्थ हो जाएगी परन्तु साथियो विचारे की किसमत इतनी खराब कि इंडिया लाइंस में होके भी विचारा बेघर घूम रहा है पूछ रहा है कि साला कोई एक सीट तो देजे भाई अब अपनी खुद की पार्टी से लड़ना पड़ रहा है भाई साब आजकल जीतने के लिए क्या क्या नहीं कह रहे हैं कि भई बस्पा का प्रत्याशी बहुत कमजोर है वो लड़ना ही पाएगा हमारे प्रत्याशी जी से आम में एक बर रिक्वेस्ट करूँगा कि जरा सामने आए आईए आप साथ अब बताईए साथियो अगर हमारे प्रत्याशी आपको कमजोर लग रहे हैं अगर आप हमारे आपको हमारे प्रत्याशी किसी भी तोर तरीके से लग रहे हैं कि वो आपके बीच में खड़े होकर आपके हाकों के लिए नहीं लड़ सकते तो साथियों आप यहाँ पे अपने हाथ ना उठाएं पर अगर आपको लगता है कि हमारे प्रत्याशी उतने ही मजबूत है जितना हमारा कैडर उतने ही मजबूत है जितने हमारे कारे करता तो आप सब अपने हाथ उठाएं और बताएं कि यहाँ पे सामने वाले की जमाना चब्द होने वाली है और यही प्रत्याशी है उसको वो मुतोर जवाब देने वाले है शुरेंदर पाल तुम आगे बढ़ो शुरेंदर पाल जी आगे बढ़ो साथियो वो ऐसी ऐसी बे तुकी बाते करता है कि अब उसकी और बाते करेंगे तो हमारी बेस्टी हो जाएगी तो अब हम इससे आगे बढ़ते है साथियो जैसा कि आप जानते हैं कि अब लोग सबहाम चुनाव हो रहे हैं तो ये किसी भी तरीके के हतकंडे अपनाएंगे जूटी अववा फिलाएंगे ये विचारे नीला पटका पहन के आएंगे अगर उनका नीला पटका भेल हो जाए तो पार्टी का नाम भी बदल लेंगे हमारे संस्तापक का नाम रख लेंगे परन्तु आपको इनकी बातों में नहीं आना है ये उतने ही बेकार हैं जितनी कॉंग्रेस और बीजेपी जितनी सपा और आर जेटी साथियो आपको इन सबसे बचके और समलके रहना है